नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश वर्सेस जो है पपू न्यू जिनिया के बीच होने वाले मैच के बारे में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, वेन्यू के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में, कुछ प्लेयरों के हॉट पिक्स जो कहते हैं हम वो मैं आपको दिखाऊँ, स्टैट्स दिखाऊंगा, जिससे कि आप खुद की एक अच्छी खासी winning team बना सकते हैं, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में ऑफकोर्स मैं आपको ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स भी दिखाऊंगा, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए तो ज़रूर ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। मैच है Bangladesh versus Papua New Guinea के बीच ये world cup 2021 T twenty world cup 2021 का नोवा मैच है दोस्तों, और ग्रुप बी का मैच है। वेन्यू की अगर बात कर लेते तो अल अमीरात अमीरात क्रिकेट ग्राउंड ओमान क्रिकेट है दोस्तों। वही डेट और टाइमिंग की बात कर लेते तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर या यानी आज ही के दिन दोपहर को साढ़े तीन बजे मैच होने वाला है। आप इसकी लाइव स्ट्रीमिंग ज़रूर देख सकते हैं स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर। पिच रिपोर्ट के अनुसार ये पिच बैट्समैन के लिए थोड़ा चैलेंजिंग होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, चैलेंजिंग इसलिए होने वाला है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी स्लो होने वाला है शायद पिच, और जिससे कि स्पिनिंग यहाँ पे काफ़ी अच्छी चल सकती है, जिस वजह से यहाँ पे बैटिंग करना थोड़ा चैलेंजिंग हो सकता है, खास करके सेकंड इनिंग में तो काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग होगा। अगर यहाँ की रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो जो टीम चेस करती है वो टीम काफ़ी कम जीती है दोस्तों, जिन जो जिसके बदले जिन्होंने बैटिंग फर्स्ट की है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मैचेस जीते हैं। तो इस हिसाब से जो भी यहाँ पे टॉस जीतेगा ऑफकोर्स पहले बैटिंग का फैसला ज़रूर लेगा। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की। तो सबसे पहले बात कर लेंगे बांग्लादेश की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में। तो वो रहेंगे इस तरह से: नईम शेख, लिट्टल दास, शाकिबुल हसन, मुस्तफिजुर रहीम, मोहम्मदुल्लाह, अफीफ हुसैन, नरुल हसन, मेहंदी हसन, मोहम्मद सैफुद्दीन, मुस्तफिजुर रहमान और तस्कीन अहमद। इस तरह से रह सकती है बांग्लादेश की प्रोबेबल इलेवन, या फिर आप इसे प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन ज़रूर कह सकते हैं। अब बात कर लेते हैं पपुआ न्यू जिनिया की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी, तो वो इस तरह से रह सकती है: टॉनी उरा, एल्सिस्का, असद वाला, सी अमिनी, सी सी बऊ, N Vanua, S Atai, K Doriga, C Soper, K Moria, N Pokana. तो इस तरह से रहेगी प्रोबेबल इलेवन या फिर प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन कह सकते हैं पपुओ न्यू जेनिवा की। तो अब बात कर लेंगे कुछ हॉट पिक्स की, जिससे आपको कुछ प्लेयर के स्टैट्स मैं दिखाऊंगा, जिससे आपको अपनी खुद की एक winning team बनाने में काफ़ी हेल्प हो जाएगी, मदद हो जाएगी। तो सबसे पहले हम इसे हॉट पिक्स या टॉप पिक्स दोनों कह सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स रहेंगे नईम शेख। इन्होंने पहली मैच ये नहीं खेल पाए थे, लेकिन फिर भी ये लास्ट मैच जो खेले हैं काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग की है इन्होंने दोस्तों, और 50 गेंदों में चौंसठ रन बनाए थे उन्होंने, तो इसीलिए मैंने इनको हॉट पिक्स में ज़रूर रखा है। अगले जो हमारे हॉट पिक्स रहेंगे दोस्तों वो है एस बहू। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने भी काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है अब तक दो मैचेस में और सैंतीस रन बना चुके हैं, जो कि उनके स्ट्राइक रेट भी काफ़ी अच्छा है, एक सौ दो पॉइंट सतहत्तर का स्ट्राइक रेट है और उनका हाई स्कोर चौबीस रनों का है। तो इनको भी मैंने हॉट पिक्स में ज़रूर रखा है। हमारे सबसे महत्वपूर्ण हॉट पिक्स रहेंगे शाकिब उल हसन। जी हाँ दोस्तों, इनको हम ज़रूर कैप्टन बनाएंगे कहीं ना कहीं, जो मैं Dream11 की टीम में बताऊंगा उसमें, क्योंकि इन्होंने दो मैचेस में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, अपने बल्ले से बासठ रन तो बनाई है, साथ ही साथ इनका एवरेज देखा जाए तो वो भी इकतीस का है और उन्होंने साथ ही साथ गेंदबाजी में भी पाँच विकेटें हासिल किए और इनकी इकोनॉमी भी सोने पे सुहागा है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, पाँच पॉइंट बासठ का इकोनॉमी है, जिन्होंने छः से भी कम की इकोनॉमी दी है दोस्तों, जिसकी वजह से मैं इनको कहीं ना कहीं कैप्टन ज़रूर बनाऊंगा। उसके बाद असद वाला की बात कर लेते तो ये PNG के कप्तान है दोस्तों, और उन्होंने भी दो मैचेस में कप्तानी पारियां खेली है, चौहत्तर रन बनाए दो मैचेस में। उनका एवरेज निकलता है सैंतीस का और उनका स्ट्राइक रेट भी देख सकते हैं आप एक सौ सैंतीस से भी ज़्यादा का है, यानी काफ़ी ज़बरदस्त स्ट्राइक रेट है दोस्तों और अच्छे खासे रन भी बना चुके हैं। अगर बात कर लेते हैं अगले हॉट पिक्स की तो वो है मुस्तफिजुर रहमान। जी हाँ दोस्तों, हालांकि इनको पिछले मैच में काफ़ी लेट भेजा गया था, लेकिन फिर भी ओवरऑल अगर इनकी बात की जाए, माफ़ कीजिएगा ये मुस्तफिजुर रहमान है, अगर इन्होंने बॉलिंग डाली थी काफ़ी ज़बरदस्त डाली थी पिछले मैच में और चार विकेटें झटकी थी। अगर ओवरऑल इनकी बैटिंग बॉलिंग की बात कर ली जाए तो इन्होंने दो मैचेस में छः विकेटें हासिल कर लिए। जी हाँ दोस्तों, यानी दो मैचेस में पिछले मैच में चार लिए थे, लेकिन उसके अलावा भी पिछले मैच में भी उन्होंने दो विकेट निकाली थी और उनकी इकोनॉमी भी ठीक ठाक है दोस्तों, एट पॉइंट फाइव की थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन आ, उनके हिसाब से ज़्यादा है, लेकिन फिर भी टी ट्वेंटी के हिसाब से ठीक ठाक इकोनॉमी मानी जा सकती है। वही अगर अगले जो हमारे हॉट पिक्स है वो है के मोरा।
ये भी काफ़ी अच्छे सीमर है दोस्तों और इन्होंने भी अब तक दो मैचेस में चार विकेटें हासिल की है, जो कि काफ़ी अच्छी मानी जा सकती है और इनको इकोनॉमी भी काफ़ी अच्छी है दोस्तों, आठ पॉइंट सोलह की है, यानी मुस्तफ़िजुर रहमान से भी इनकी अच्छी इकोनॉमी है दोस्तों। वही अगले हमारे लास्ट हॉट पिक्स रहेंगे मुशफ़िकुर रहीम। इन्होंने भी दो मैचेस खेले दोस्तों इस टूर्नामेंट में, हालांकि काफ़ी नीचे आए हैं पिछले मैच में, लेकिन फिर भी इनके बल्ले से चौवालीस रन निकले दोस्तों। वही अगर स्ट्राइक रेट की इनकी बात कर ली जाए तो 110 का स्ट्राइक रेट है। तो इस वजह से मैंने ये सारे हॉट पिक्स आपको दिखाए। इसके अलावा भी मैं कुछ मेहंदी हसन को भी हॉट पिक्स ज़रूर कहूँगा दोस्तों, तो मोहम्मदुल्लाह को भी हॉट पिक्स कह सकते हैं। लेकिन आप चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते हैं ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी ज़रूर जीत सकते हैं। तो सबसे पहले इस पर हमें क्लिक कर लेनी है और माई टीम पर क्लिक कर लेंगे और पहली टीम को एडिट करके आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। कीपिंग पे हम आ चुके हैं। सबसे पहले कीपिंग में हमने यहाँ पे तीनों अच्छे ऑप्शन है दोस्तों, लेकिन मैंने यहाँ पे पिक किया है मुशफ़िकुर रहीम को। जी हाँ दोस्तों, सबसे बेटर बैट्समैन है दोस्तों और अच्छी खासी कीपिंग करते हैं, लेकिन कीपिंग अभी फ़िलहाल तो नहीं कर रहे, लेकिन काफ़ी अच्छे बैट्समैन है जिसकी वजह से मैंने इनको पिक किया है। वही अगर बैटिंग की बात कर लेते तो मोहम्मदुल्लाह को मैंने पिक किया है, इनको पिक करना ही पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद एल सिस्का को इस टीम में लिया, सी सिस्का को टीम में लिया है, एस बुआ को लिया है और एन शेख को लिया है। तो चार बैट्समैन हमारे पास हो चुके हैं। इसके बाद चलते हैं ऑलराउंडर्स पर, तो ऑफकोर्स शाकिब उल हसन और ए वाला को तो हमको लेना ही है। उसके बाद मेहंदी हसन को भी हमने इस टीम में पिक किया है। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर्स है दोस्तों, तीनों ने काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है। ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। गेंदबाजी की अगर बात कर लेते तो ऑफकोर्स मुस्तफ़िजुर रहमान तो हमारी टीम में रहने ही वाले। उसके बाद सी कॉप सॉपर को का भी हमने स्टैट्स देखा था, काफ़ी अच्छे स्टैट्स थे, उनको भी हम इस टीम में शामिल करेंगे। और के मोरिया का भी स्टैट्स हमने ज़रूर देखा था, ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेटें भी इनको मिल रही है, इस वजह से इनको भी मैं इस टीम में ज़रूर लूँगा। वही अगर बात कर लेते हैं कंटिन्यू पर क्लिक कर कर कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया शाकिब उल हसन को। जी हाँ दोस्तों, और ए वाला को वाइस कैप्टन बनाया, दोनों के दोनों ऑलराउंडर है दोस्तों, इस वजह से मैंने इनको कैप्टन बनाया। देख सकते हैं शाकिब उल हसन को पचास परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया है, तो, तो ज़रूर हम इनके साथ पहली टीम में इनके साथ ही बैट कैप्टन के लिए जाएंगे। वही वाइस कैप्टन की बात कर लेते तो ए वाला को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, आप चाहे तो मेहंदी हसन को भी बना सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं ए वाला के साथ जाने वाला हूँ क्योंकि इनको भी करीब करीब साढ़े आठ परसेंट लोगों ने क्या वाइस कैप्टन बनाया। एक बार टीम प्रीव्यू करा दूंगा दोस्तों, वो यहाँ पे देख सकते हैं मुस्तफ़िजुर रहीम, माफ़ कीजिएगा मुशफ़िकुर रहीम कीपिंग में हमारे पास है, वही चार बैट्समैन है, एल सिस्का, एस बुआ, एन शेख और मोहम्मदुल्लाह। इस तरह से चार बल्लेबाज हमारे पास हो चुके हैं। उसी वजह से हमारे पास तीन ऑलराउंडर यहाँ पे रहने वाले हैं, शाकिबुल हसन, ए वाला और एम हसन। तीनों की तीनों ज़बरदस्त बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी अब तक परफॉर्मेंस कर चुके हैं। वही अगर बात कर लेते गेंदबाजी की तो एस एस सी कॉपर को लिया है, सी सॉपर को लिया है, उसके बाद के मोरिया को लिया है और एम रहमान, मुस्तफिजुर रहमान को लिया है। तो इस तरह से काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन चुके हैं दोस्तों। ज़रूर मैं कहूँगा इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए इसको यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा दोस्तों। मैं कहूँगा 90 परसेंट इस लीग को आप, इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, टेन ही परसेंट आप चाहे तो स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। कैप्टन मैंने बनाया शाकिब उल हसन को, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, जैसे कि मैंने बताया इन्होंने पाँच विकेटें भी लिए, साथ ही साथ बासठ रन भी इनके बल्ले से निकले। काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है दोस्तों, इस वजह से हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट हमें दे सकते हैं, इसलिए कैप्टन बनाया दोस्तों। और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो ये वाला को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है दोस्तों और अच्छे खासे ऑलराउंडर है, ये भी बैटिंग और बॉलिंग से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, इस वजह से डबल पॉइंट हमें देंगे, तो इस वजह से मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। तो काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है दोस्तों कुल मिला के ये, और अच्छी खासी टीम है दोस्तों। ज़रूर आप इसको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। लेकिन ऐसा नहीं कि आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते, ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों। तो इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को आपको एडिट करके दिखा देता हूँ दोस्तों। कीपिंग की बात कर लेते हैं, नरुल हसन को मैंने लिया है, मुशफ़िकुर रहीम को इस बार नहीं लिया है, क्योंकि पिछले मैच में जिस तरह से इनको काफ़ी लेट भेजा गया था, इस तरह से अगर इनको लेट भेजा गया तो इनके रन काफ़ी कम बनेंगे दोस्तों। तो इस वजह से यहाँ पे थोड़ा ड्रॉप करने में ज़्यादा रिस्क भी नहीं है दोस्तों। वही बैटिंग की बात कर ले तो मोहम्मदुल्लाह है, लिटल दास को इस टीम में शामिल किया, पिछले टीम में नहीं लिया था। वही अगर बात करें एस बुआ को लिया है और नईम शेख को वापस लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे ज़रूर एक चेंज करके दिखा सकता हूँ दोस्तों। एस बुआ को यहाँ पे मैं छोड़ सकता हूँ। और चलते ऑलराउंडर पर तो शाकिबुल हसन को ए वाला को भी लिया है मैंने दोस्तों, और यहाँ पे मेहंदी हसन के साथ फिर से गया हूँ दोस्तों। देख सकते हैं तीनों की तीनों ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर चुके हैं दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं। वही अगर मैंने यहाँ पे एक बैट्समैन कम किया तो सी अमीनी को हम यहाँ पे ले सकते हैं या फिर एन वनुआ को भी इस टीम में शामिल कर सकते हैं, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा खासा रहा है। ये चार ऑलराउंडर हो जाएंगे दोस्तों हमारे पास, जिसकी वजह से हमें बैटिंग और बॉलिंग दोनों में ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन हमें मिल सकते हैं। चलते गेंदबाजी पर तो गेंदबाजी में मुस्तफिजुर रहमान को लिया है दोस्तों, वही सी स्वापर को लिया है और फिर से के मोरिया को लिया है। यहाँ पर ज़्यादा चेंजेस नहीं करूँगा दोस्तों, क्योंकि तीनों ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है और उनके आसपास एक ही प्लेयर है, वो है एम सैफुद्दीन को, जिसको हम ज़रूर अगले टीम में लेने की कोशिश करेंगे। तो कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया मेहंदी हसन को। जी हाँ दोस्तों, मेहंदी हसन को कैप्टन बनाया। एक ऑलराउंडर होने की वजह से मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही वाइस कैप्टन की अगर बात कर ले तो के मोरिया को मैंने वाइस कैप्टन बनाया। आप चाहे तो मुस्तफिजुर रहमान को भी ज़रूर बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल के मोरिया के साथ जाने चाहूँगा एज अ वाइस कैप्टन। इसके अलावा आप मोहम्मदुल्लाह के साथ भी जा सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल अभी इसी तरह से टीम रहने देते रहे देते हैं और टीम प्रयोग करा देता हूँ। तो कीपिंग की बात कर ले तो नूरुल हसन है हमारे पास, उसके बाद तीन ही बल्लेबाजों को मैंने रहा रखा है यहाँ पे, मोहम्मदुल्लाह, लिटल दास और नईम शेख। वही अगर बात कर लेते थे ऑलराउंडर चार हो चुके हैं, जिसकी वजह से हमारे पास शाकिबुल हसन, सी अमीनी और ए वाला को हमने लिया है और एम हसन को इस टीम में शामिल किया है। तो इस वजह से चार ऑलराउंडर हो चुके हैं, मुस्तफिजुर रहमान, के मोरिया और सी सॉपर को हमने एज अ गेंदबाज इस टीम में शामिल किया है। अगर बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो मेहंदी हसन को मैंने कैप्टन किया है दोस्तों, ऑलराउंडर है दोस्तों, बैटिंग की ज़रूरत पड़ी तो बैटिंग भी अच्छी कर ही सकते हैं, साथ ही साथ गेंदबाजी भी काफ़ी अच्छी कर सकते हैं। पिछली मैच जो जीते हैं बांग्लादेश, काफ़ी हद तक इनको ही उसका श्रेय जाएगा, क्योंकि इन्होंने ही शुरुआत में उन जो सामने वाली टीम है उन पर दबाव डाला और काफ़ी कम रन दिए, काफ़ी कम इकोनॉमी दी, जिसकी वजह से वो टीम काफ़ी दबाव में आ गई और वो फिर हार हार गई। तो वही वाइस कैप्टन की बात करें तो के मोरिया को मैंने वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, अच्छे खासे गेंदबाज है दोस्तों, विकेटें भी इनको ज़रूर मिलती है। तो थोड़ा सरप्राइजिंग भी रह सकता है दोस्तों, क्योंकि काफ़ी कम लोग दाव लगाएंगे और ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा हो सकता है, ग्रैंड लीग भी आप जीत सकते हैं। तो कुल मिला के आपको फिर से कहूँगा, ये टीम भी आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे भी वेस्ट मत कीजिएगा। लेकिन ऐसा नहीं कि आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते, ले, लेकिन आप इसे अस्सी परसेंट ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा और बीस परसेंट इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो वही अभी फ़िलहाल इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को एडिट करके आपको दिखा देता हूँ। तीसरी टीम में मैंने फिर से मुश्फ़िकुर रहीम को ले लिया है दोस्तों, आप चाहे तो डोरिगा को भी वापस ले सकते हैं, ये भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों। तो फिलहाल हम वही करके देख लेते हैं, आप चाहे तो मुश्फ़िकुर रहीम को भी अपनी टीम में रख सकते हैं। चाहिए चलते बल्लेबाजी पर तो मोहम्मदुल्लाह को लिया है दोस्तों, वही एल सिस्का को लिया है, एस बोआ को लिया है और एस एन शेख को वापस लिया है। तो इस तरह से बल्लेबाजी में मैंने ज़्यादा चेंजेस यहाँ पे नहीं किए हैं दोस्तों। वही अगर आप चाहे तो चलते ऑलराउंडर पर, तो यहाँ पे वापस से मैंने शाकिबुल हसन को लिया है, सी अमीनी को लिया है और आप चाहे तो सी अमीनी की जगह पे मैंने पिछले टीम में लिया था तो एस वानुआ को भी, एन वानुआ को भी ले सकते हैं और मेहंदी हसन को ऑफकोर्स हमने इस टीम में शामिल किया है। तो कुल मिला के ये तीनों के तीनों ऑलराउंडर भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं। चलते गेंदबाजी में तो मुस्तफिजुर रहमान को तो लिया है, एम सैफुद्दीन को इस टीम में लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, अच्छे खासी विकेटें मिलती है। वही अगर बात कर लेते हैं तो के मोरिया को मैंने इस टीम में शामिल किया है, ये भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर अच्छी खासी गेंदबाजी कर लेते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया शकीब उल हसन को वापस से और वाइस कैप्टन मेहंदी हसन को बनाया। दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, अच्छी खासी गेंदबाजी तो करते ही, साथ ही साथ गेंद बल्लेबाजी भी काफ़ी बढ़िया कर लेते हैं। टीम प्रीव्यू एक बार करा देता हूँ। तो इस टीम का क्या मैंने कीपिंग में यहाँ पे के डोरिगा को लिया है, तो के डोरिगा को इस टीम में लिया है क्योंकि एक, एक ऑफकोर्स एक टीम में ज़रूर हम इनको ले सकते हैं। अच्छे प्लेयर है दोस्तों, अच्छी खासी बैटिंग करते हैं और कीपिंग भी अच्छी कर सकते हैं। वही अगर बैटिंग की बात करें तो मोहम्मदुल्लाह को लिया है, एस सिस्का को और एस बुआ और एन शेख को लिया है। वही अगर ऑलराउंडर की बात करें तो यन वउना को लिया है और मेहंदी हसन, शाकिबुल हसन को लिया है। वही अगर बॉलिंग की बात करें तो केमोरिया, एम सैफुद्दीन को इस टीम में लिया है, पिछले दोनों टीमों में नहीं लिया था, और मुस्तफिजुर रहमान को तो ऑफकोर्स लिया ही है। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, ज़रूर इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इस टीम के कैप्टन मैंने शाकिबुल हसन को बनाया, फिर से वही कहूँगा, इन्होंने पाँच विकेटें ली थी, बासठ रन भी दिए थे दो मैचेस में, तो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में और हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। साथ ही साथ एम हसन के बारे में भी वही कहूँगा दोस्तों, गेंदबाजी तो काफ़ी ज़बरदस्त कर ही रहे, साथ ही साथ बैटिंग की ज़रूरत पड़ती है तो ये भी अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर सकते हैं और फील्डिंग भी ये दोनों अच्छे खासी कर सकते हैं, इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है, इसे भी आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा टीमें लगाएंगे तभी आपके जीतने के चांसेस बढ़ जाते हैं दोस्तों। एक टीम पर आपके जीतने के चांसेस नामुमकिन है, तो इसीलिए मैं बताता हूँ कि ग्रैंड लीग में आप बेटर, बेटर है कि ज़्यादा से ज़्यादा टीमें लगाइए। आई होप दोस्तों काफ़ी बढ़िया टीमें बन चुकी है दोस्तों। इस टीम को अभी सेव कर लेते हैं और आई होप आपको तीनों टीमें पसंद आई होगी और मेरा वीडियो भी ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ फिर से कहूँगा, मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर मेरे चैनल पर नए तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।